खुदा का दुरूद हो इब्राहीम पेखंबर पर खुदा इब्राहीम और इस्हाक की अर्वा को शाद रखे कनान की लोगों की हिदायत और इमान इन्ही की महरवानी से है आखरी लमात में वो आपको देखने के लिए बेकरार थे उन्होंने रिसालत आपकी सुपोर्ट की है और वस्यत फर्माईए कि इब्रानियों की हिदायत की जिम्मदारी खुबूल फर्माएं इन पाक तनियत हस्तियों से मदद का खौस्तगार हूं और खुदा से रिसालत की इस अजीम जिम्मदारी की अंजाम दही पर मदद तलब करता हूं ये कमीज हमारे दादा हजरत इब्राहीम की है जो हमारे बाबा इसाख को विरासत में मिली और अब आप इसके वारिस हैं आपकी अदम मजूदगी में बाबा की आलादों में सबसे बड़ी होने की वज़ा से मैं इसकी अमीन थी और अब मैं ये अमानत आपके सुपर्ट करती हूं बाबा की वस्यत के मताबिख ये कमीज आपके बाद आने वाले तमाम अंबिया तक पहुचेगी इस कमीज को अबाही रिसालत भी कह सकते हैं मुबारक हो मुबारक बात देज करते हैं मैं और कनान के लोग आपकी बैत करते हैं और हज़त इसक के बाद आपको नभी खुदा मानते हैं और आपकी रिसालत की गवाई देते हैं मुबारक हो मुबारक हो मुबारक बात देज करते हैं तुमारा क्या ख्याल है ये खमीज बाबा के बाद किसको मिलेगी जाहिर है जो भी सबसे ज्यादा ताकत वर होगा गलती पर हो वो जिसका इमान सबसे ज्यादा कवी होगा झाले कोनी बाद के जाध रुबार ज रडूराक के ज्यादा की ज्यादा जो जो भी बाद दसे जेदेगा जिसे जो एलू एज्यादा महो जाले गिर्से जयादा क का मुबा तो जो को जो जो को जो जो कि लोग जो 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 कि अजय है पुछ पुछ उड़ तो, नर्ड़ी नर्ड़ी गोग चानला पाम के लुछ झालपकर पाम कैका उंटे दो में इनने कि डिनुप पहुड़ कर का फुछ चार से तो नर्ड़ीज से दो तो ब कार आग मैं एक लुछ़ कर दो. मुझे भूक लगी है हमें खाना नहीं दोगी मा खाने का क्या होगा फोरा इंतिजार करो क्या बात है अब क्या हुआ अब क्या हुआ खाना क्यों नहीं खा रहे हो यह तो बहुत कम है यूसफ को ज्यादा क्यों दिया चुप चाप अपना खाना खाओ बस करो लिया क्या कर रही हो खुद पर काबू रखो बिन्यामीन को मैं समाल लेती हूँ तुम अपने बच्चों को खाना खिलाओ इतने सारे बच्चों का पालना मुश्किल है लिया हक बजानिब है अपने साथ बेटों और बेटी के साथ रहल के बच्चों का भी जाफ़ा हो गया है मैं फिर कहती हूँ कि मुझे हमेशा ही से साथ बेवलाद होने की खाहिश रही लेकिन ये आरजू कभी पूरी ना हो सकी मेरी जिन्दगी अब जादा नहीं रही बेर ये खाहिश पूरी कर दो रही के इस बच्चे को मुझे दे दो इतने नान रखो मैं इसे अपनी पलकों में छुपाकर रखोंगी देख रहे हो ना के लिया वेचारी भी किस कदर मुश्किल में गिरिफदार हो गई है तो मैं यूसुफ और उसके भाई के मुझे को सोचना होगा लेकिन उसकी दूरी को कैसे बर्दाश्ट करो अगर दूर ले जाओं तो बर्दाश्ट ना करना अगर इसे हर रोज तुम्हारे पास लेकर ना हूँ तो वापस ले लेना अगर इसकी मुहबत में कमी करूँ तो मुझे मत बख्षना मुझे मौका दो मैं अपनी जिन्देगी के ये आखरी आयाम यूसुफ के साथ गुजार लूँ यकिन जानो इस तरह रखूँगी के राहिल की रूफ भी शाद रहे और तुम्हारा दिल भी लेकिन फाइका राहिल से किये के मेरे वादों का क्या होगा मैंने जो किसम खाई थी कि उसके बच्चों के मा की कमी का ज़रा भी असास नहीं होने दूँगी फाइका तुम्हारी किसम को अमली जामा पेनाएगी यकीनन वो यूसुफ को उसकी मा से कम अजीज नहीं रखेगी तो में डर है कि मैं बच्चों की ज्यात्ती की वज़ा से यूसुफ का ध्यान नहीं रख पाऊंगी नहीं बलके मुझे तो खौफ है कि कहीं तुम दूसरे बच्चों को नजर अंदास करके सिर्फ यूसुफ परता बच्चों न देने लगो यूसुफ मेरे बेटे इधार आओ बेटा ये बताओ कि तुम अपनी फुपी फायका के साथ जाना चाहोगे जी बाबा फुपो फायका एक अच्छी मा है मगर तुमारी मा की तरह अच्छी नहीं लेकिन कोशिश करूँगी कि मुझ मैंसे तुमें उसकी खुश्बु आए शुकर गुजारूं आपकी मैं आपसे वादा करती हूँ कि जहां से जादा इसे अजीज रखूँगी और अपने सीरे से लगा कर रखूँगी इससे पहले कि मेरा इरादा बदल जाये से यहां से ले जाओ इसका मतलब है अब हम यूसफ से नहीं मिल पाएंगे ये तुम से किस ने कह दिया फुपी की जान ये हर रोज तुमारे साथ यहां खेलेगा तो क्या हम अभी यूसफ के साथ खेल सकती है हाँ हाँ क्यों नहीं अरे तुमारा खाना तुम लोग ने अपना खाना खातम नहीं किया ख्याल से करें तुमारा खाना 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 खाना। कर दो है कि झाओ जो है आज के बाद भेड़े तुम्हारे हवाले है आएंदा में तुम लोगों के साथ नहीं जाओंगा मुझे लोगों के मसायल हल करने है जिसके लिए हम कनान आये हैं ख्याल रखना भेड़ों को कोई खत्रा पेश ना आए घबराये मत बाबा अब हम बच्चे नहीं रहें जानता जानता हूं चलो अब चाओ सलाम भुपो ऐसल्लाम मेरी जान सलाभ इसलमार हामी और नासे बच्चों हूर दैखो यूस अ सलाम भपाव का सलाम मेरी जान यूसिफ का ख्यार रखना हूं जी अच्छा जी अच्छा अब हम नभी खुदा पर सलाम यूसुफ चल्दी करो पकड़ो इसे पकड़ो इसे जल्दी करो किसने कहा यतीमी बुरी चीज होती है कितने खुश्कुसमत होते हैं यतीमी अगर यतीम होना इतना ही अच्छा है तुम सब क्यों नहीं मर जाती शायद तुम्हारे बनने के बाद तुम्हारे बच्चों को भी जादा तवज़ों मिल जाए नई माम बलहा के कहने का ये मतलब नहीं था पुपी मेरे कहने का मतलब था कि आप काफी अच्छी तरह से योसुफ की परवरिश कर रही है और इसके लिए मेरबन मा की तरह है रहने दो तुम्हारी बातों का मतलब बैखोब समझती तुम्हों को क्या हो गया यानि जरासी मुहपत भी एक बिन मा के बच्चे के लिए तुमसे बरदाश नहीं होती ख्याल रखना बहन कहीं तुम्हारी यूसुफ से हट से ज्यादा वाबस्तगी और उसको सजाना सवारना उसके भाईयों में हसत का बीच नबोते यूसुफ को तुम्हें सोपने की असल वज़ा भी लिया कि उससे बेंतहा महबत करना ही थी वो ना चाहते हूँ यूसुफ और उसके भाईयों के दर्मियान फाक कर बैठी थी जो तुम्हारे बेटों में हसत और कीना का बीच बो रहे हैं वो बला और जुल्फा हैं लिया नहीं खुदा यूसुफ को हासितों और दुश्मनों की शर्फ और बद नजरों की नजर से महफूज रखे पता नहीं क्यों उसके लिए दिल परिशान रहता है परिशानी की कोई बात नहीं अगर इजाज़त ओ तो उसे ले जाओ जानती हूँ यूसुफ को भूख लगे होगी यूसुफ जी आजाओ बेटा चलो चले मेरी जान खुदा हाफिज खुदा हाफिज माँ यूसुफ के कपड़े देखे वो फाइका ने इसके लिए सिये है हमारे लिए भी ऐसे कपड़े सियोगी ना मेरा ख्याल है कि कोई और बात है जो बाबा हमारे साथ नहीं आए मसलां कौन सी बात यूसुफ वो यूसुफ के साथ हैना चाहते हैं मैं ऐसा नहीं समझता वो पैयामबर हैं और उन्हें लोगों के दरमियान रहकर उनके मासाइल हल करने होते हैं यूसुफ के कपड़े देखे हैं तुमने देखे बहुत खुबसूरत लग रहा था बड़ा खुश खिसमत है लावी यहूदा चलना नहीं है यहूदा चलो उसकी हालत तो और बैतर हो गई है बजायर राहिल की मौत कमस्कम यूसुफ के लिए तो बुरी साबित नहीं हुई कहने को तो तुम भाई हो मगर तुम्हारी बातों से नहीं लगता यह पैनो यहीं रुको तुम जानते हो यह क्या है यह मेरे बापा और तुम्हारे दादा इस साख नभी का कमरबंद है मेरी खाश थी कि यह उसे दूंग जो कारे रिसालत को जारी रखे मुझे उमीद है कि इसके वारिस तुम ही हो मुझे यह कमरबंद अच्छा लगा है हजरित इबराहिम अलिएसलाम की कमीज और यह कमरबंद मेरे पास अमानत थी कमीज मैंने भाई को दे दी यह कमरबंद फिलाल तुमारे पास रहे इससे कई गुम ना कर देना मैं डरता हूँ कि कोई इस कमरबंद को देखकर नाराज ना हो जाए मसलन कौन मसलन मेरे भाई इसके तुम फिकर मत करो चलो जल्दी करो हमें तुमारे बाबा की दर्स में पहुचना है चलो हसद यानि वो नेमत और दौलत और मकाम और मनजलत जो किसी बंदे को अता हुई है उसकी नाबूदी की आरजू करना हसद यानि किसी के पास किसी नेमत के होने को बरदाश्ट ना करना हसाद याने दूसरों की काम्याबी और खुशकिस्मती को बरदाश्ट ना करना और दूसरों की फुक्र तंगदस्ती का खुआश्च मंद होना अब तुम में से कोई बताए के हासित किसे कहते हैं वो कमर्बंद जो यूसुफ ने बांदा हुआ है वो तो इसाद नभी का है फायका ने यूसुफ को क्यों दिया मेरा खयाल है ये तो आने वाले पेगंबर के हवाले क्या जाना चाहिए था यानि हासित का दिन नहीं चाहता कि लोगों के पास कोई नेमत हो शाबश हासित वही होता है जो तुमने कहा हासित हमेशा दूसरों की चीज़ों को देखकर गमगीन और रंजीदा होता है देख रहे हैं हूँ केसद दिखावा और मीटी मीटी बाते कर रहे है हामादी और मालो मताय दुनिया हूँ हासित से बचने का क्या तरीखा है ये कौन बता सकता है इसका जवाब यूसफ को नहीं आएगा मेरे प्यारे यूसफ क्या तुमारे जहन में कुछ नहीं आ रहा बाबा, क्या हासित को मालूम है कि इस दुनिया को एक ना एक दिन खत्म होना है शाबाश बेटा, शाबाश जवाब यही है जो तुम ने दिया हासित को चाहिए कि जान ले कि दुनिया किसी के साथ वफा नहीं करती हासिद को ना दुनिया की नेमते में यसर आती है ना आखिरत के इनाम हासिद अपने हसद की वज़ा से दुनों जहां की नेमतों से महरूम रहता है और उसे कुछ हासिल नहीं होता ना हासिद ना मैसूद कोई भी इस दारे फानी में बाकी रहने वाला नहीं अगर हासिद ये जान ले तो अपनी दुनिया को हसद और तंग नजरी की वज़ा से जहन्नु में तबदील न करे एक बिन मा के बच्चे से महबत करना फित्री बात है क्या जिनकी माएं जिन्दा हों उनसे महबत ना करना भी फित्री बात है यानि जिनकी माएं हों उन्हें महबत की जरूरत नहीं होती एक तरफ तो फुपो उसे नएने कपड़े पहनाती हैं और उसे सजाती सवारती है दूसी तरफ माँ उसे जानों पर बिठाती है और बहतरीन खाने देती है हमारे सामने उसकी इफाज़त जायर करते है लेकिन बाबा उसे हम सबसे ज्यादा चाते है हाँ बिल्कुल वैसे आपस की बात है हमारा भाई यूसुफ है ही इतना समयधार और शीरी जबान उसका मासुम चेरा वाकियतन चाहे जाने के काबिल है हम सब ही अपने भाई यूसुफ को चाते हैं लेकिन गलती तो हमारे वालदین की है ना वो क्यों यूसुफ से हम सबसे ज्यादा प्यार करते है तुमने हमारे दादा इसाफ का कमर बन और बाजू बन देखा जो यूसुफ ने बांदा हुआ था बल्हा कहरीती की अंबिया की मिरास है और बात में आनवाले पेखंबर को मिलनी चाहिए तो फिर फुपो फायका ने वो यूसुफ को क्यों दिया ये तो फुपो से भी पूछा जा सकता है वक्ते गुरूब जब गल्ला वापस लेकर चलेंगे तो फिर फुपो के पास चलेंगे बाईयों पत्थर चलो आजमा के देखते हैं मैं तुम सब को हरा दूँगा ये लो यहुदा ने फिर वही चुरू कर दिया जो जीतेगा वही बाबा का जानाशीन होगा जलो शाबाज जोड़ लगा नहीं उठा सकते हैं जो जीतेगा वही बाबा का जानाशीन होगा शाबाज जोड़ लगा आप बाकर, आप तुम को लिष्गरो तुम उठाओ शाबस, उठाओ सलाम खाला, सलाम जुल्फा, सलाम, कहां जा रहे हैं गल्ले को बाड़े में छोड़ेंगे, फिर हम फुपो फायका के पास जाएंगे दरसल हमें उनसे कुछ काम है हमें भी उनसे बहुत कुछ पूछना था और अभी हम वहीं से आ रहे हैं मेरे ख्याल में यू बिना बताये, तुम्हारा फुपो के घर जाना ठीक नहीं तुम्हारे बाबा फुपो फायका के पास हैं वो यूसुफ से मिलने गए हैं और ये सब देखकर, तुम लोगं को शायद अच्छा न लगे क्यों? वहाँ ऐसा क्या हो रहा है? चलो देखते हैं ये कौन सा मुश्किल काम है? आजाओ बाबा यूसुफ को हम सब से जादा कितना चाहते हैं यहुदा फजूल बाते मत करो जब हम छोटे थे तो बाबा के जानों पर इसी तरह बैठते थे और वो इसी तरह मुखबत करते थे बलहा और जुल्फा इसी लिए कह रहे थी कि फपो फाइका के पास यूही अचानक मत जाना फजूल बाते मत करो मैं तो जा रहा हूँ यहीं रुको बेटा सलाम बाबा सलाम मेरे बच्चों सलाम खांदान याकूब के मर्दों जीते रहो मेरे बच्चों तुम लोग कब लोटे बस अभी अभी भेडों को बाड़े में छोड़ा और यहां आ गए ताके ताके क्या हम आए हैं ताके फायखा फुपो से कुछ बाते कर सके हाँ बोलो सुन रही हूँ फुपो यह कमर्बन हमारे दादा इसाख नभी का है न हाँ ऐसा ही है लेकिन यूसुफ के लिए सिफ एक खिलो ना है मैंने सोचा कि यूसुफ इसम मश्हूल होकर अपनी मा के खम को भूल जाए लेकिन बिल्हा कह रही थी के यह कमर्बन गुदिश्टा नभी की मिरास है और इससे बाद में आने वाले नभी को मिनना जाए इसाख नभी के बाद मैं नभी हूँ यह कमर्बन मेरे लिए बाबा की मिरास और यूसुफ के लिए एक खेलने और मश्कूल रहने का वसीला है बल्हा और जुल्फा जब तक राहिल जिन्दा थी उससे हसद करती थी अब जबकि वो नहीं रही तो उसके बच्चों से हसद करती है उनकी बात पर कान मा धारा करो बाबा यहुदा कहरा था के आप यूसुफ को हमसे ज्यादा चाहते हैं ऐसा नहीं है मैं तुम लोगों को भी बच्च्पन में अपने ज्आनू पर बिठाता था अगर तुम लोग भी मुझसे दूर होते तो तुम्हें भी देखने की लिए आता मैं तुम सब को चाहता हूँ मैं मजीद ऐसी बाते सुनना नहीं चाहता हूँ चलो, चलो मैं तुम लोगों को घर के मर्द और अपना दस्तो बाजू समझता हूँ और एक तुम लोगों के एक छोटे से कबजोर बच्चे से बराबरी करते हो खुदा आफिस में फाय का पुपो, बाबा से कहिए कि वो मुझसे महबद ना किया करें क्यों बेटा? इसलिए कि मेरे भाई नराज होते हैं मेरी जान, तुम्हें माँ की महबद तो मिली नहीं क्या आप बाब की महबद से भी महरूम रहना चाहते हो तुम्हें के की महरूम होते हैं यूसूप? यूसूप नहीं प्लाप खभारूम क्यूसाभ है अगयू क felony हुआ है। इम अखयो, है। जो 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 जो, जो जो कि वुघडाए और वंगाे हुआ है । हुआ है प्रफ एूदे लुघ खिर धुङी जोजे खोब दोगा है यूसुप आराब से यहां आजा मेटा आताज। चूसूपू जल्दी करो जाओ, छुप जाओ सब लोग छुप गए मैं बीस तक गिनती हूँ जाओ ढूंड़ो उन्हे लेकिन अभी तक यूसुफ को नहीं ढूंड़ा यूसुफ पता नहीं यूसुफ कहां चला गया यूसुफ यूसुफ खेल खतम हो गया बहार आ जाओ यूसुफ कहा हो तुम यूसुफ कहा हो तुम यूसुफ कहां चला गया है मिल ही नहीं रहा कहीं जट पर तो नहीं है फाय का पुपोर बिस्मा के पास तो नहीं गया यूसुफ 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 वह मेरे बाई यूसुफ यूसुफ यूससुफ यूसुफ यूसुफ कहाँ, यूसफ कहाँ, यूसफ जट बढ़ तो नहीं है यूसफ यूसफ कहाँ यूसफ यूसूस यूसर, यूसफ माइंग, यूसब। यूसफ यूसूस पता निकाँ चला है यूसफ पर क्या गुजरी गया क्या उसके साथ पुछ तो बोलो अराम से रुको तो सही पता तो चले कि क्या हुआ है अब बोलो मैं घर में काम में मशगूल थी यह बच्चे सेंड में के खेर में मगन थे अच्छानक सुना कि सब यूसफ को मुकार है मैंने पूचा क्या हुआ तो बताया कि यूसफ को मौगे आए सब्जेका ढूंड या है और ढूंड लिया है इस तरह मानत का खयाल रखा जाता है इस तरह तो यूसफ की फातर की है आपका ध्यान कहा था बस करो बस करो देखने तो दो आकिन हुआ क्या तुमने घर में अच्छी तरह तो देख लिया ना देख लिया है यूसफ बहुत हुश्यार बच्चा है खुद को ऐसी जगह चुपाया होगा कि कोई ढून न सके मसलन संदूक में या या तंधूर में मेरे खुदा यूसफ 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 इधर आओ मेरे बच्चे सलाम बाबा सलाम मेरे बच्चे तुम यहां क्या कर रहे हो वा बेटा तुमने तुम मेरे जान ही निकाल दी यहां क्या कर रहे थे तनूर के अंदर क्या कर रहे थे खाला हम खेल रहे थे मैं यहां आका छुप गया ताकि मेरे भाई मुझे ढून न सके फाइका तुम्हें यूसफ से गफलत नहीं वरतने चाहिए थी अगर यूसफ का तनूर में दम घुट जाता तो क्या कर लेती आज के बाद मैं इने अपनी निगाहों से कभी दोड़ने करूंगी. झाल झाल झाल